विहार के मुझफरपूर के बीवी गंज में सड़क दूर्खटना में दो युवकों की मौत हो गई खटना के बाद आक्रोशिक लोगों ने मुआवजे की मांद करते हुए सड़क जाम कर दिया मुझफरपूर समस्तीपूर मार्ग को जाम कर प्रदर्सन किया जाम के कारण वाहनों की लंबी लाइन लग गई जाम की सूचना मिलने के बाद मौके पर सिटी एसपी दलबल के साथ पहुँचकर लोगों को समझा बुझा कर शांत कराया सव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया एस्टियो पूर्वी ने बताया की सदर थाना क्शेतर स्थित बीबी गंज के साकेत पुरी निवासी अंकित कुमार अपने एक साथी के साथ बाइक से कहीं जा रहे थे इसी बीच उनकी बाइक बस की चपेट में आ गई जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई जबकी दूसरा युवग गंभीर रूप से घायल हो गया उसे बैरिया स्थित एक निजी अस्पताल में ले जाया गया जहां इलाज के दोरान उसने भी दम तोर दिया घटना को लेकर लोगों ने सड़क जाम कर दिया है लोगों को समझा बुझा कर जाम समाप्त करवाया गया बिहार से राजेश कुमार की रिपोर्ट जैसा आप लोग देखे होंगे कि यहां पे एक बहुत ही दुखा दुरगटना होई है जिसमें एक बच्चे की जान से लिए गई और एक बच्चे अभी हॉस्पिटल में माजान के एस्पताल में बुरी तरीके से खायल हो करके भरती है इसी तुरप से यह दुरगटना काफि दुखदाई है और इसमें जो बाते हैं सामनी आई हैं कुछ कट्स हैं जिसको कि हम लोग बंद करवाएंगे और जो सर्विस लेन हैं उसको अतिकर्मन मुक्त करा करके ताकि जतने भी मोटरसाइकल चालक हैं उनसे अनुरोध होगा कि वह में रूट में ना करके सर्विस रूट में चलें और जो यहां पर एक बात आ रही है कि चा हम लोग एने ची आई से बात करके रंबल स्ट्रिप यहां पर देंगे ताकि स्पीड यहां पर कंट्रोल रहे हैं जे जो बिहार सरकार की ओर से सामोही की दुरगटना में जो मुआपजा दे होता है परिवार के सदस्य को चारलाक रुपया मुआपजा दी हैं उसका एक समय अतिकर्मन के कारण आए दिन घटना घटना है उसी में उनकी दुर घटना हो गई है तीन-चार घटना से लास अभी यहां पर रखा हुआ है दो-तीन थाने के पूलिस आ गई है लेकिन आम जनता और आक्रोशी जनता का सिधा-सिधा मांग है कि भाई यहां आय दिन जो घट के लग में पंगु बन जा रही है जिसके कारण प्रतेक दिन लास निकल ला है तो उन माफियाओं उसे परसासन लड़े और यह जो अतिकर्मन है यह अतिकर्मन को हटाए और यही सिधा-सिधा मांग है और उनको जो मुआपजा उतो उनका ना माबाप है न कोई है जो सरकारी म आप जाए उसको अभी यथा सिधा दिया जाए और आम जनता सहयोग में है परसासन जो चांदनी चोग से लेके भगवानपूर तक जो अतिकर्मन की है उस अतिकर्मन को हटा दे और पूर्ण उपें से जाम खतम हो जागा यही मांग है लेकिन पता नहीं अभी ट्रेफिक प अतिकर्मन को मुक्त कराने के लिए परसासन और ट्रॉफिक पूलिस इस पर काम करें यही हम लोगों का मांग है यही आक्रोसी जनता का भी मांग है अनय राज युवा सक्ति का राष्टिये से नहीं जाए